हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं साथियों? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो यदि आप हमारे पुराने छात्र हैं तो आपको पता होगा कि हम लोग अभी इतिहास लेखन पे बात कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने एक नए सीरीज को स्टार्ट किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि हम लोग भारत के महत्वपूर्ण इतिहासकारों के बारे में बात करेंगे। तो उसी श्रेणी में आज हमारे पास तीसरे इतिहासकार हैं, उनका नाम मार्क्सवादी इतिहास लेखन के साथ जोड़कर देखा जाता है। तो आप यदि Marxist historiography पढ़ना चाह रहे थे तो वह तो मैंने अभी नहीं पढ़ाया, लेकिन उसको पढ़ाऊंगा, इसके लिए आप घबराइए नहीं। तो यह जो आज के जो इतिहासकार हैं, आज के जो गेस्ट हैं, वह दरअसल Marxist historiography के फाउंडिंग मेंबर के तौर पे इन्हें जाना जाता है। मेरे ख्याल से आप इनका नाम जानते होंगे और आप इनका किताब भी पढ़े होंगे। तो चलिए फिर आप कलम और कॉपी निकाल लें, क्योंकि इसका पीडीएफ आपको मिलने वाला नहीं है। आ, हम लोग ऐसे ही बात करेंगे, ठीक है। चलो, तो मेरे ख्याल से नाम तो आप लोग जानते ही होंगे, नाम लिख लीजिए। नाम है इनका Ramsharan Sharma, Ramsharan Sharma. अब देखो, आज जो हम लोग बात करेंगे Ramsharan Sharma के बारे में, किन किन चीजों पे चर्चा करेंगे। पहला बिंदु, इनके अर्ली लाइफ के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। अर्ली लाइफ का अर्थ क्या होगा कि ये कहाँ से थे और इनका जन्म कब हुआ और आ, आ, किस तरीके से ये जीवन में आगे बढ़े, उसके बारे में बात करेंगे। दूसरे नंबर पे इनके एजुकेशनल लाइफ के बारे में बात करेंगे। एजुकेशनल लाइफ के बारे में बात करेंगे कि इन्होंने अपनी तैयारी वगैरह कहाँ से की, कहाँ से पढ़ाई किया इन्होंने। और तीसरे नंबर पे बात करेंगे आ, इनके वर्क्स के बारे में, इनके जो किताब वगैरह रहे हैं, इनके जो किताबें रही हैं और उन किताबों में क्या-क्या मटेरियल रहा है, क्या-क्या रिसोर्सेज रहा है, क्या-क्या इन्होंने आउटपुट दिया है हमें अपनी किताब के माध्यम से, उसके बारे में बात करेंगे। और चौथे नंबर पे इनके आइडियोलॉजी के बारे में बात कर लेंगे, ठीक है। आइडियोलॉजी के बारे में जो इनका विचारधारा रहा है, ठीक है, यह किस विचारधारा के मानने वाले थे, उसके बारे में थोड़ा बात करेंगे, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यदि चार पांच चीज देखते हैं और उसके बाद यदि पांचवें नंबर पे बात करें तो और इनके कंट्रीब्यूशन को लेकर के भी हम लोग बात कर सकते हैं कि और जो देश की तमाम संस्थाएं थी उनमें इनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है। तो मेरे ख्याल से इन चार बिंदुओं पर यदि पांच बिंदुओं पर हम लोग चर्चा करते हैं तो एक संपूर्ण चर्चा होगी और पूरी तरीके से चीज़ों को समझ पाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग हमारे साथ लिख रहे होंगे। इसको मिटाता हूं और हम लोग बारी बारी से शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अर्ली लाइफ के बारे में, ठीक है। चलो, इसको मिटाऊं या फिर नया पेज ही ले लूं? चलो ठीक है, मिट गया। अब बात कर लेते हैं अर्ली लाइफ के बारे में। यदि बात की जाए तो सबसे पहले लिखिएगा जो इनका जन्म हुआ है वह बर्थ, डेट ऑफ बर्थ जो है इनका, ठीक है, बर्थ जो है वह 26 नवंबर 1919 को हुआ है। यदि आप इतिहास के छात्र हैं तो आपको पता होगा 1919 हमारे इतिहास, अ, इतिहास में मॉडर्न इंडिया में कितना महत्वपूर्ण ईस्वी है। इस दौरान क्या-क्या हुआ था आपको पता है? चलो यदि आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। कहाँ जन्म हुआ था? दरअसल बिहार का एक जिला है जिसका नाम है बेगूसराय, जहाँ से बहुत सारे लोग निकले हैं। रामधारी सिंह दिनकर निकले हैं, अभी युवा नेता की बात करें तो कन्हैया कुमार वहाँ के रहने वाले हैं और कई सारे लोग यहाँ से निकले हैं, ठीक है। तो बेगूसराय में इनका जन्म हुआ था और बेगूसराय में ही एक जगह है, उस समय बेगूसराय में ही पड़ता था, अभी किसी और में है, तो मेरे ख्याल से अभी भी बेगूसराय में ही होना चाहिए, बरौनी में। और जब इनका जन्म हुआ था तो वह जो प्रांत था वह बिहार एंड उड़ीसा प्रांत में था, ठीक है, जिसको आप उड़ीसा बोलते हो, आ, उस प्रोविंस में दरअसल आता था ब्रिटिश इंडिया के फेज में, ठीक है, ब्रिटिश इंडिया के दौर में। उसके बाद फिर यह जो है आगे जब ये बड़े हुए तो उसके बाद इन्होंने स्कूली एजुकेशन के तौर पे अपना मैट्रिकुलेशन कंप्लीट किया बरनी से, और उसके बाद अपने आगे की पढ़ाई के लिए इन्होंने उस समय के सबसे बेहतरीन कॉलेज, और अभी तो इस कॉलेज की स्थिति खराब हो गई है, मैं भी इसी कॉलेज से पढ़ा हूँ और उसी डिपार्टमेंट से पढ़ा हूँ, तो सर ने भी यहीं से पढ़ाई की थी, एक अच्छी बात है। सो पटना कॉलेज में इन्होंने अपने इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन की पढ़ाई के लिए इन्होंने वहाँ पे ज्वाइन किया। तो पटना कॉलेज, पटना यूनिवर्सिटी से ही इन्होंने इन सारी चीज़ों को, अपनी पढ़ाई को कंप्लीट किया और उस पढ़ाई को कंप्लीट करने के बाद यह चले गए लंदन, ठीक है। अभी जब आप लंदन यूनिवर्सिटी में यदि आपका मन करता है पढ़ने का, आपको मन करे यदि फॉरेन में पढ़ने का, तब आप कमेंट बॉक्स में बताना। लंदन यूनिवर्सिटी में यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो एक तो भारतीय बच्चों को टोएफएल क्रैक करना पड़ता है, अंग्रेजी का जो टेस्ट होता है, ठीक है। दूसरी बात, वहाँ पे एक डिपार्टमेंट है जिसका नाम है SOAS, S O A S, school of oriental and African studies. Oriental का क्या मतलब होता है? ईस्टर्न होता है, ठीक है, उसका सिनोनिम्स है ओरिएंटल। तो यानी कि पूर्वी जो दुनिया है, ठीक है, जैसे हम लोग ओरिएंटलिस्ट हैं, हम लोग भारत पूर्व में पढ़ता है, तो यहाँ पे एक डिपार्टमेंट है school of oriental and African studies, जहाँ पर भारत या फिर साउथ एशिया के जितने भी कंट्री हैं, एशियन कॉन्टिनेंट के बारे में यहाँ पे पढ़ाई होता है और अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के बारे में। तो यहीं से इन्होंने दरअसल अपना पीएचडी कंप्लीट किया। अब बताओ, यह जो पीएचडी कंप्लीट किए थे इन्होंने, इनके जो गाइड थे, इनके प्रोफेसर थे, उनका नाम था ए एल बैसम, ठीक है, ए एल बैसम, वो बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्टोरियन रहे हैं। यदि आपने, आप एक गंभीर छात्र हो तब फिर ए एल बैसम का नाम आप डेफिनेटली जानते होंगे। इनकी किताब है जिसे नेट में हमेशा सवाल पूछा जाता है, उसको हिंदी में अद्भुत भारत बोलते हैं।
और अंग्रेजी में बोलते हैं a wonder that was India. इससे यूपीएससी में भी कई सवाल पूछे गए थे, ठीक है। इस बार तो हूबहू इस किताब से कॉपी कर दिए गए थे सवाल। और किताब जो सवाल पूछे गए थे, एक इशिता बनर्जी हैं, उनकी किताब आती है मॉडर्न इंडिया के लिए, उससे भी कई सवाल पूछे गए थे। तो इस तरीके से इनका जो स्कूली एजुकेशन हुआ है, आगे का जो एजुकेशन वगैरह है, वह सारा चीज़ यहाँ से हुआ है। उसके बाद देखो, आ, यह दरअसल वहाँ से पढ़ाई करने के बाद, कहाँ से, आ, वो लंदन विश्वविद्यालय से पढ़ाई करने के बाद फिर आगे ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में इन्होंने पढ़ाया है, ठीक है। पटना यूनिवर्सिटी में भी पढ़ाया, दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी इन्होंने पढ़ाया है, ठीक है। स्पेशली पटना कॉलेज की बात की जाए तो। उसके बाद डीयू में यदि आप पूछें कि डीयू के history डिपार्टमेंट में इन्होंने कब तक पढ़ाया है, तो 1973 से लेकर के 1973 से लेकर के 1978 तक इन्होंने पाँच साल तक डीयू में अपना सेवा दिया है, ठीक है। उसके बाद जो आईसीएचआर है, देखो जिन लोगों का जेआरएफ नहीं होता है ना और वो पीएचडी में इनरोल्ड है तो वो आईसीएचआर का एग्जाम देते हैं, ठीक है। आईसीएचआर का एग्जाम देने के लिए आपको पीएचडी में या एमफिल में इनरोल्ड होना जरूरी है। होता क्या है, इसका फुल फॉर्म से सवाल पूछा जाता है, Indian Council of Historical Research, Indian Council of Historical Research इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। यहाँ दरअसल ये चेयरमैन के तौर पे इन्होंने 1972 से लेकर 1977 तक जब डीयू में पढ़ा रहे थे उसी दौरान यहाँ पे आईसीएचआर के चेयरमैन के तौर पे इन्होंने काम किया है। उसके बाद और इसमें देख सकते हो ये आगे चल करके विजिटिंग फेलो के तौर पे, जैसे रोमिला थापर रही है जेएनयू में, तो इसी तरीके से यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो में, टोरंटो कहाँ है बताओ, कोई बता सकता है? कनाडा में है ना टोरंटो, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो में एक विजिटिंग फेलो के तौर पे 1965 से लेकर 1966 तक इन्होंने काम किया है, ठीक है। और उसके बाद आप कह सकते हो जो इंडियन history कांग्रेस है, अभी जो आईएचसी का हमेशा मीटिंग वगैरह होता है, जो छात्र पीएचडी कर रहे हैं उनको पता होगा, आप पीएचडी करोगे तब आपको पता चलेगा। इंडियन history कांग्रेस का सेमिनार वगैरह होता है, तो इंडियन history कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं 1975 में। कब? 1975 में। और इनको जवाहरलाल नेहरू अवार्ड भी मिला है उन्नीस सौ नवासी में। तो इस तरीके से ये तमाम सारी चीज़ें थी इनके लाइफ को लेकर के। यदि इसमें से कोई सवाल वगैरह पूछा जाए तो आप ध्यान रखना, ऐसे तो इसे पूछा नहीं जाएगा, लेकिन आपको नॉलेज पर्पज से मैंने आ, बता दिया है, ठीक है। चलो आगे हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं इनके क्रियाकलाप के बारे में, जो इनकी किताबें वगैरह रही है उनके बारे में हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं। चलो इसको मिटाऊं, चलो नया पेज ले लेते हैं ना, ठीक है। अब देखो इनके यदि राइटिंग स्टाइल की बात की जाए, लीगेसी की बात करें या फिर इनके वर्क्स की बात करें, बहुत सारे इनके आइडियाज़ वगैरह हैं, तो उस पर चर्चा नहीं करके उतना क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, तो हम लोग इनके महत्वपूर्ण किताबों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो यदि आप महत्वपूर्ण किताबों के बारे में बात करो तो आप एक किताब लिख सकते हो जिसके लिए इन्हो, ये इन्होंने काफ़ी ज़्यादा नाम कमाया है, ठीक है। वह किताब दरअसल है, लिखिएगा, किताब का नाम जरूर याद रखना, ठीक है, Shudras in ancient India, Shudras in ancient India, प्राचीन भारत में शूद्र, ठीक है। यह हिंदी में यदि आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। यह किताब का अगला हिस्सा है, पूरा नाम यदि बात करें तो लिखो a social history of the lower order, social history of the lower order, ठीक है, इसको काटो, लोअर ऑर्डर, ठीक है, down to circa AD, down to AD six hundred, ठीक है। यह किताब आप पढ़ सकते हो। इस किताब में जो इन्होंने बात किया है, यह किताब बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है। यदि आपसे पूछा जाए कि इस किताब में क्या चर्चा की गई है, तो इस किताब में दरअसल इन्होंने बताया है जो एंशिएंट पीरियड में, ठीक है, एंशिएंट फेज कब से शुरू होता है, हम लोग मानकर चलते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन को भी उसी में, और यहाँ से लेकर गुप्त काल तक मानकर चलते हैं कि एंशिएंट फेज है। इस दौरान जो शूद्रों की स्थिति क्या रही है, चूंकि आपको पता होगा वर्ण व्यवस्था में सबसे नीचे शूद्र थे, तो शूद्रों की क्या स्थिति रही, उनके क्या क्या राइट्स थे, रिलीजियस राइट्स क्या थे, पॉलिटिकल राइट्स क्या थे, किस तरीके से उनका डेवलपमेंट हुआ, इन तमाम सारे चीज़ों के बारे में बात की गई। इसके साथ साथ वैदिक काल में जो लोहे का आविष्कार हुआ है उसके बारे में भी इन्होंने काफ़ी विस्तार से इस किताब में चर्चा की है। उसके साथ साथ इन्होंने बात किया है जो मनु की किताब थी, ठीक है, मनु स्मृति, जो मनु की किताब थी जिसमें शूद्रों के बारे में बहुत कुछ ठीक बातें नहीं कही गई, उसके बारे में भी इन्होंने यहाँ पर आ, चर्चा किया है। और इनका जो स्पेशली फोकस है, चूँकि हम Marxist historiography के फाउंडर मेंबर हैं, ठीक है, इन, इनसे पहले जो व्यक्ति चल करके आएंगे उनका नाम है डी डी कोसाम्बी, उनके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, जो कि भारतीय मार्क्सवादी इतिहास लेखन की बात की जाए तो पहले नाम डी डी कोसाम्बी का ही आता है, फिर आर एस शर्मा का नाम आता है, जिनको हम लोग Ramsharan Sharma कह रहे हैं। सो यह दरअसल इन्होंने जो Marxist हिस्टोरियन है तो इन्होंने फोकस जो किया है वह इकोनॉमिकल एस्पेक्ट पे ज़्यादा किया है, ठीक है। जितने भी Marxist हिस्टोरियन होंगे वो मुख्य तौर पे इकोनॉमिकल एस्पेक्ट पे ज़्यादा फोकस करेंगे, ठीक है। तो इन्होंने यह भी बताया कि शूद्रों को क्या व्यापार करने की स्थिति थी या नहीं थी, और इस फेज को यह अ, खींचते खींचते आप कह सकते हो कि इन्होंने गुप्त काल तक को अ, कवर किया है अपने किताब में। यदि आपको पढ़ने का मन हो तो आप मुझे बताना, मैं आपको एक निश्चित शुल्क पे पीडीएफ अ, किसी से लेकर उपलब्ध करवा सकता हूँ थर्ड पार्टी के माध्यम से। तो आप इसको पढ़ना चाहो तो यदि आप एंशिएंट इंडिया पे रिसर्च कर रहे हो तो यदि इस तरीके का कोई टॉपिक वगैरह तब फिर पढ़ो। हालांकि NET JRF के लिए इतना पढ़ने की जरूरत नहीं है, पर हाँ हिस्टोरिया historiography में हम लोग तो इतना अध्ययन करेंगे तभी तो चीज़ें हमें ज़्यादा समझ में आएंगी और हम लोग कॉमन लोगों से आगे निकल पाएंगे। आगे बात करते हैं सो उनके दूसरे किताब के बारे में। और दूसरा किताब जिसके लिए भी उन्होंने काफ़ी फेमस हुए, ठीक है, वह किताब दरअसल आपको पढ़ना है अर्ली मिडिएवल फेज में, ठीक है। मैंने आपको बताया था किताब का नाम है इंडियन फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म पे इनकी बहुत ही बेहतरीन किताब है, इसको लेकर के काफ़ी फेमस हुए। मतलब आप कह सकते हो जितना फेमस आप कहना चाहते हो उतना कह सकते हो, क्योंकि फ्यूडलिज्म पे जो इनका किताब आया इंडियन फ्यूडलिज्म पे, यह इनका मोनोग्राफ किताब है, ठीक है। मोनोग्राफ का क्या मतलब होता है, अपने ही लिखे हैं अकेले। मोनोग्राफ है, 1965 में यह किताब आई थी। यह बहुत ही बेहतरीन किताब है। इस किताब में दरअसल कई लोग 1965, कई लोग आपको 1966 कहीं कहीं पे मिलेगा, तो आप घबराइएगा नहीं इससे। सब्जेक्ट मैटर की बात की जाए इस किताब की, तो इस किताब में दरअसल चर्चा किया गया है जो अर्ली मेडिएवल फेज में। अर्ली मेडिएवल फेज किसे कहते हैं आप बताओ, आप लोग history के विद्यार्थी हैं, आप बता सकते हैं अर्ली मेडिएवल फेज किसे कहते हैं। 750 से लेकर हम लोग 1206 के बीच का जो फेज है, 750 से पहले भी हो सकता है, कई लोग 600 कह सकते हैं आपको। तो इसका जो फेज है उसको हम लोग अर्ली मेडिएवल इंडिया के नाम से जानते हैं। अर्ली मेडिएवल का बेसिक अर्थ इतना ही है साथियों कि अभी मेडिएवल इंडिया नहीं आया है। मेडिएवल इंडिया मूल तौर पे हम लोग मानकर चलते हैं दिल्ली सल्तनत की स्थापना से। तो मेडिएवल के आने से पहले जो फेज होगा उसी को हम लोग अर्ली मेडिएवल के नाम से जानेंगे। तो अर्ली मेडिएवल फेज में जो फ्यूडलिज्म आया है, चूंकि आपको पता होगा कि गौतमी पुत्र सातकर्णी, ठीक है, गौतमी पुत्र सातकर्णी, बताओ आप लोग बताना किस वंश का था, ठीक है। इन्होंने शुरुआत किया था क्या, जमीन देने की शुरुआत की थी। इसलिए इनके जो अधिकारी होते थे उनको वेतन में पहले पैसा दिया जाता था, कैश दिया जाता था, लेकिन इन्होंने जमीन देने की प्रथा की शुरुआत की। और गुप्त काल में यह जो सिस्टम है गुप्त फेज में, यह बिल्कुल क्लाइमेक्स पे चला गया। तो क्लाइमेक्स पे जब चला गया तो उसके बाद क्या हुआ कि अधिकारियों के पास वेतन के बदले जमीन जब मिल रहा था तो धीरे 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 करके उनके पास जमीन का एक बड़ा हिस्सा आ गया। और इस जमीन पे टैक्स लगाने का, ठीक है, टैक्स इम्पोज करने का, टैक्स कलेक्ट करने का, ठीक है, टैक्स इम्पोज करने का क्या मतलब टैक्स लगाना, टैक्स कलेक्ट करने का मतलब टैक्स वसूलना।
ठीक, इन दोनों का अधिकार था जमीन को बेचने का, खरीदने का इसका अधिकार था। तो धीरे धीरे कर करके क्या हुआ, ये लोग भी एक छोटे राजा का रूप लेने लगे, क्योंकि आपके पास जमीन है, आप टैक्स इम्पोज कर रहे हैं, तो आप मान कर चले कि एक बहुत बड़े हिस्से पे आप स्वतंत्र हो चुके हैं। तो उससे क्या हुआ कि ये लोग धीरे धीरे कर करके लॉर्ड बनते चले गए, और चूंकि इनके पास जमीन था तो इन्हीं को बोला गया फ्यूडल लॉर्ड। ठीक है, फ्यूडल लॉर्ड। तो फ्यूडल लॉर्ड तो सामंत हैं, एक व्यक्ति का आप पोस्ट को कह सकते हैं, लेकिन यह जो थ्योरी इन्वेंट हुआ इस समय, उसी थ्योरी को बोला गया फ्यूडलिज्म। उस फेज को बोला जाता है एज ऑफ फ्यूडलिज्म। तो आप पढ़ोगे UGC NET का सिलेबस आप देखेंगे तो वहां पे इसको शामिल किया गया है डिबेट ऑन फ्यूडलिज्म करके। तो वहां पे आप इस चीज को पढ़ेंगे तो मेरे ख्याल से वहां पे जो हिस्सा है उसको हम लोग यहाँ पे कवर कर लिया, आप इसको आसानी से समझ सकते हैं। अब देखो इसमें और जो बात की गई है वह और क्या बात की गई है, यदि उस पर चर्चा करें तो इसमें यह भी बात की गई है कि उस दौर, दौर में जो टेम्पल थे, ठीक है, आपको पता होगा यदि आप एक अच्छे छात्र हैं तो आपको पता होना चाहिए कि उस दौर में जो टेम्पल है वह टेम्पल बनने की शुरुआत पहली बार हो रही है। कब? गुप्त काल में। ठीक है, गुप्त काल में पहली बार टेम्पल बनेगा गुप्त पीरियड में। उसके बाद टेम्पल जब बनता है और चूंकि ब्राह्मण लोगों के पास टैक्स नहीं देना होता था, उन्हें किसी भी तरीके का टैक्स नहीं था, और बाकी शूद्रों पे यहाँ पे काफी ज्यादा टैक्स वगैरह लगता है। उसके साथ साथ न्यू कास्ट चल करके आते हैं, न्यू इमरजेंस होता है न्यू कास्ट का। ठीक है, तो सोसाइटी भी धीरे धीरे कर करके कॉम्प्लेक्स होने लगती है। तो इन तमाम सारे चीजों को इस किताब में शामिल किया गया है। लेकिन फ्यूडलिज्म आप समझ रहे हैं, फ्यूडलिज्म का जो संबंध है वह इकोनॉमी से है, और चूंकि हम Marxist हिस्टोरियन हैं तो मैंने आपको बताया कि Marxist historiography में मुख्य तौर पर यदि बात की जाए तो इकोनॉमिकल एस्पेक्ट पे बहुत चर्चा की गई है, बहुत विस्तार से चर्चा की गई है। तो इस किताब में दरअसल इन्होंने यह बताने की कोशिश की है। मेरे ख्याल से आप समझ पा रहे होंगे। ठीक है, अब आपसे पूछा जाए कि फ्यूडलिज्म का कॉन्सेप्ट जो है वह क्या पहली बार इन्होंने लॉन्च किया है, तो नहीं, भारतीय मार्क्सवादी हिस्टोरियन में सबसे पहले व्यक्ति हैं जिनका नाम है डीडी कौशाम्बी। डीडी कौशाम्बी का पूरा नाम है दामोदर धर्मानंद कौशाम्बी, जो कि भारत में मार्क्सवादी हिस्टोरियन का आप लिस्ट निकालें तो सबसे पहले हिस्टोरियन डीडी कौशाम्बी को ही काउंट किया जाता है एज ए Marxist हिस्टोरियन के तौर पे। तो उन्होंने पहली बार फ्यूडलिज्म जैसे थ्योरी को लॉन्च किया था। मेरे ख्याल से आप पूरे तरीके से चीजों को समझ रहे होंगे और आपको मजा आ रहा होगा। ठीक है, जहां पे समझ में नहीं आया आप वहां पे मतलब सेकंड और मिनट वाइज करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ध्यान रखो अगली बार से। ठीक है, चलो अब तो इनकी दो किताबों के बारे में हम लोग विस्तार से बात कर लिए। तीसरी जो किताब है उसके लिए भी इन्होंने काफी आ, मतलब काफी नाम कमाया है। अब बताओ तीसरा किताब क्या हो सकता है?
गेस करो, आप लोग पढ़ते हैं तो आप देखो, पढ़ते हो तो पूरा पढ़ो ना, नहीं तो नहीं पढ़ना ही बंद कर दो। अंग्रेजी में मैं किताब का नाम लिख रहा हूँ, कई लोगों ने मैसेज कर दिया सर हिंदी में पढ़ाइए, सर अंग्रेजी में पढ़ाइए। देखो यार, आप लोग तो पीएचडी करने जा रहे हो ना, तो इतना थोड़ा बहुत अंग्रेजी सीखो, ठीक है। मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि हिंदी में पढ़ना खराब बात है, नहीं, लेकिन अंग्रेजी नहीं पढ़ना खराब बात जरूर है। हिंदी में पढ़ना खराब बात नहीं, लेकिन अंग्रेजी नहीं पढ़ना खराब बात है, क्योंकि आपको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्कॉलर बनना चाहिए ना। आप जब तक अंग्रेजी नहीं पढ़ेंगे तो अभी आज के दौर में देश दुनिया से आप कट जाएंगे। हकीकत बात यही है, आप भले आप कितने पेट्रियोटिक हो, वो अपने जगह पे है, लेकिन चीजों को समझिए, समय के अनुसार आप अपने अंदर बदलाव नहीं करेंगे तो आपका निश्चित तौर पे डिक्लाइन हो जाएगा। कैसे? जैसे भारतीय हस्तशिल्प का हुआ था ना, मॉडर्न इंडिया में पढ़ेंगे हम लोग, क्योंकि समय के अनुसार वो लोग बदले ही नहीं। अर्बन डिके इन इंडिया जो किताब है वो उन्नीस सौ सत्तासी में छपी थी, ठीक है। आ, हिंदी में इसको बोलेंगे भारत में नगरीय जीवन की समाप्ति। आपको लिखना है तो आप हिंदी में लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। भारत में नगरीय जीवन की समाप्ति। इस किताब में दरअसल इन्होंने बात किया है, आ, आ, बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल डेटा को इन्होंने जुटाया सब्जेक्ट मैटर के तौर पे। आ, पहले नंबर पे बात करें तो बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल डेटा को इन्होंने जुटाया। उस समय के जितने भी सेंटर थे, सेंटर इन द सेंस जो अर्बन सेंटर थे, उन सभी को पहले केंद्रीकृत किया, उन सभी के बारे में एक्सप्लेन किया, बताया कि कहाँ कहाँ पे आ, उस समय में नगर थे, अर्ली मिडिएवल तक, ठीक है, अर्ली मिडिएवल तक की बातें जाएंगे, ठीक। मौर्यन फेज में कौन सा शहर था, पोस्ट मौर्यन फेज में कौन सा शहर था, कहाँ से ट्रेड हो रहा था, कहाँ से कौन सा ट्रेड नहीं होता था, किस शहर से किस वस्तु का व्यापार होता था, इसके बारे में भी बताया इन्होंने। और इन्होंने बताया इस किताब में कि दो सौ बीसी से लेकर थ्री हंड्रेड एडी के बीच में जो यह अर्बन जो यहाँ पे सोसाइटी था वो बिल्कुल पूरे तरीके से क्लाइमेक्स पे चला गया, लेकिन उसके बाद इसका डिके होने लगा, इसका डिक्लाइन होने लगा। डिके का अर्थ क्षय होता है, मतलब बर्बाद हो जाना, उसका पतन हो जाना, ठीक है। तो यह दरअसल इन्होंने बताया। उसके अलावा इन्होंने आ, इस इसमें यह भी बताया है गुप्त काल में जो ट्रेड वगैरह हो रहे थे उसके बारे में इन्होंने बताया है। अर्ली मिडिएवल में जो ट्रेड हो रहे थे उसके बारे में इन्होंने बताया है। उसके साथ साथ और इन्होंने चर्चा किया है आ, रोम आ, रोम के साथ जो व्यापारिक कंडीशन था उसके बारे में चर्चा किया है। मेसोपोटामिया के जो साथ जो व्यापारिक कंडीशन था उसके बारे में भी चर्चा की है। और आगे देखेंगे तो और इसमें आ, बात किया जाए तो <clears throat> इसमें बताया गया है रेशम के व्यापार के बारे में, ठीक है, रेशम के व्यापार के बारे में, रेशम के व्यापार के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है, ठीक। तो इस तरीके से इन तमाम सारे चीजों पे इन्होंने अपने तीसरी किताब में चर्चा की है। किताब इनके बहुत सारे हैं, मैं महत्वपूर्ण किताबों की बात कर रहा हूँ, ठीक है। यदि किताब का मैं नाम लिखवा दूंगा, किताब तो बहुत सारे हैं। चौथे नंबर पे बात करते हैं, चौथा जो किताब आप लिखें वो आप लिख सकते हैं प्राचीन भारत में, लिख लीजिए, अंग्रेजी में लिखिए, मटेरियल कल्चर एंड, मैं लिखता हूँ material culture and material culture and social formation, social formation in ancient India किताब लिखिए। यह किताब जो छपी थी वह उन्नीस सौ तिरासी में छपी थी। उन्नीस सौ तिरासी में क्या हो रहा था भारत में बताओ? भारत में कौन शासन कर रहे थे, कौन प्रधानमंत्री थे भारत के, भारत की पॉलिटिक्स क्या थी, भारत का इकोनॉमी क्या था? ये सारा चीज जब आप पढ़ो ना तो सारा चीज आपके दिमाग में घूमना चाहिए। तब यदि घूमने लगे ना तब समझो कि आप बहुत अच्छे विद्यार्थी हो, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे हो। नहीं घूम रहा है तो समझो कि बहुत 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 मेहनत करने की जरूरत है। और जरूरत जब पड़े ना तो मेहनत करो, पीछे मत हटो। मेरी तरह पीछे हट जाओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा। मेहनत करो ना, मैं तो पीछे हट जाता था, आ, ऐसे ही बोल रहा हूँ, पीछे नहीं हटता था मैं, तो मेहनत करता था ना, आप भी करो। चलो अब देखो इस किताब में जो बात की गई है वह मटेरियल कल्चर क्या होता है बताओ? मटेरियलिज्म आप पढ़े हो, मटेरियल कल्चर के बारे में बात किया, उसके साथ साथ सोशल जो फॉर्मेशन हुआ, ठीक है, समाज का जो निर्माण हुआ धीरे धीरे कर करके, उसका इन्होंने Marxist व्यू दिया है कि Marxist जो लोग हैं वह किस तरीके से इस चीज को सोचते हैं कि एंशिएंट इंडिया में किस तरीके से भारत के सोसाइटी का निर्माण हुआ, किस तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, ठीक है, सॉरी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं फॉर्मेशन हुआ, ठीक। अब देखो इन्होंने इसमें विस्तार से चर्चा की है ऋग्वैदिक फेज से लेकर के, ठीक है, ऋग्वैदिक फेज और लेटर वैदिक फेज, इसमें बहुत सारे चेंजेज आते हैं इकोनॉमी के बेस पे। यहाँ पे जो चीजें धार्मिक मानी जा रही थी वो चीजें यहाँ पे इकोनॉमी का सोर्स बन जाती हैं, उसको इकोनॉमिकल एस्पेक्ट के तौर पे देखा जाने लगता है, ठीक। सॉरी माफ करना, यहाँ पर जो इकोनॉमिकल एस्पेक्ट से देखा जा रहा था और यहाँ पे रिलीजियस होने लगेगा धीरे धीरे कर करके, ठीक है। चलो उसके साथ साथ इन्होंने पीजीडब्ल्यू के बारे में बात किया है, चित्रित धूसर निर्माण जो होता है, पेंटेड ग्रे वेयर बोलते हैं अंग्रेजी में इसको, पीजीडब्ल्यू के बारे में बात किया है। उसके साथ साथ एनबीपी के बारे में बात किया है, नॉर्थ ब्लैक पॉलिश्ड जो मृद भांड थे, बर्तन थे, ठीक है, उस बर्तन के बारे में बात किया है, ढलवा लोहे का उत्पादन के बारे में बात किया है। आप लिख सकते हैं, आपको लिखना चाहे तो ढलवा आ, लोहे के उत्पादन के बारे में बात किया। लोहा कब आया बताओ, कोई बता सकते हो? नहीं बताओगे ना। एक हजार बीसी में हुआ है, ठीक है, एक हजार बीसी में पहली बार लोहा आता है, उसके बारे में बात किया है। टकसालों में जो सिक्के ढाले जा रहे थे उसके बारे में बात किया है, सिक्के की ढलाई के बारे में बात किया है। आ, लोहे से जो आ, लोहा का जो हल बनता था उससे जो आ, धान की खेती होती थी, धान की खेती के बारे में बात किया है। उसके साथ साथ आप बात कर सकते हैं कृषि उत्पादन में जो अधिशेष बच जाता था, अधिशेष क्या होता है, सरप्लस बोलते हैं अंग्रेजी में, उस सरप्लस के बारे में बात किया। यही सरप्लस से आगे चल करके शहर का निर्माण होगा, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद सामाजिक जो परिवर्तन हो रहे थे, सोशल जो ट्रांसफॉर्मेशन हुए, सोशल जो चेंजेज हुए, ट्रांसफॉर्मेशन बोल के चेंजेज बोले तो ज़्यादा बेहतर है, तो उस चेंजेज के बारे में भी बात किया है, ठीक है। उसके बाद फिर आ, आगे जो इसी में इन्होंने बात किया है उस समय का टैक्सेशन सिस्टम के बारे में बात किया है। यहाँ पे लिख लो टैक्सेशन, आप एक एक पॉइंट को लिखना किताब में, ठीक है, सॉरी कॉपी में, नहीं तो फिर आप मतलब क्या करोगे यार, नहीं लिखोगे तो क्यों पढ़ते हो, फिर पढ़ना बंद कर दो ना। मैं तो यही कहता हूँ बच्चों से, पढ़ो तो पूरा, नहीं तो नहीं पढ़ो, क्यों माँ बाप को ठग रहे हो। <clears throat> उसके साथ साथ मुद्रा के बारे में बात किया है, क्वाइन के बारे में भी बात किया है, ठीक है, क्वाइंस का क्या यूज किया जा रहा था, और टैक्सेशन के बारे में मैंने आपको बताया ही। एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में भी बात किया है बहुत विस्तार से। इस समय का जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था वो कितना बेहतरीन था, सुसमृद्ध था, इन सारे चीजों के बारे में बात किया है। उसके अलावा वर्ण व्यवस्था के बारे में इन्होंने तो चोट किया ये काफी, क्योंकि आप देखो मैंने बताया ना कि इन्होंने शूद्राज इन एंशिएंट इंडिया लिखा था, तो वर्ण व्यवस्था पे भी इन्होंने काफी चर्चा की है। क्लास सिस्टम के बारे में बात किया है। कास्ट सिस्टम तो गुप्त काल में चल करके आएगा, ठीक है, वहां से बहुत सारे इंटरकास्ट चीजें भी चल करके आती हैं, ये सारा चीज। उसके बाद जो बौद्ध धर्म का कुछ चीजें, महाजनी व्यवस्था, ठीक है, उस महाजनी व्यवस्था के बारे में भी बात किया है। महाजनी व्यवस्था जानते हो ना, महाजन जो होते थे, पैसा दिया जाता था कर्ज पे, आ, उसके बारे में बात किया है। उस समय के जो कॉमर्शियल कंडीशन थे, ठीक है, उस कॉमर्शियल कंडीशन के बारे में भी बात किया है। इस तरीके से तमाम सारे पहलुओं पे Ramsharan Sharma ने अपनी किताब में बात की है। अब आते हैं चौथे किताब की तरफ, ठीक है। आप लोग थक तो नहीं गए हो? थक जाओगे तो क्या करें, वीडियो को रोको, पॉज करो और फिर से आ, इसको पढ़ना, ठीक है। ऐसे भी एक घंटा दो घंटा पढ़ने में आप लोग थक जा रहे हो तो यार युवा हो आप लोग, क्यों फिर पढ़ रहे हो? अब प्रोफेसर बनोगे तीन तीन घंटे चार चार घंटे लेक्चर देना, आप भी थक थक जा रहे हो, क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं है। चौथे किताब का नाम लिखो, चौथे किताब लिखो light on early Indian society, light on early Indian society and economy. एक चीज देख रहे हो, ये इकोनॉमी को सभी जगह पे लेकर के चल रहे हैं। Marxist historiography का यह बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। यह किताब 1966 की ही किताब है, ठीक है। इस किताब में देखो, इस किताब में पहले तो देखो फोकस क्या था, इकोनॉमी वगैरह पे ज्यादा था। यहाँ पे इन्होंने सोशल history पे भी फोकस किया है, ठीक है, सोशल history पे भी फोकस किया है। और सोशल history और इकोनॉमिकल history के बीच में क्या म्यूचुअल जो कंडीशन होते हैं, ठीक है, क्या म्यूचुअली जो कनेक्टेड होते हैं वो दोनों चीजें, उसके बारे में इन्होंने बात किया है। उसके साथ साथ इस किताब में बात किया है यौनाचार के बारे में, जो प्राचीन भारत में जो था, अर्ली मिडिएवल सोसाइटी में या फिर एंशिएंट इंडियन सोसाइटी में जो था स्वच्छंद यौनाचार के बारे में। उसके बाद जो उस समय के जो महाकाव्य हैं, ठीक है, महाकाव्य हैं जिसमें रामायण महाभारत को भी काउंट किया जाता है, महाकाव्य में और पुराण में महिलाओं को क्या अधिकार थे स्पेशली, ठीक है, महिलाओं को रिलीजियस राइट क्या था, पॉलिटिकल राइट्स क्या था, उसके बारे में। उसके बाद उनके संपत्ति पर क्या अधिकार था, तो इकोनॉमिकल राइट में ही आ जाएगा, ठीक है। उसके साथ साथ इसमें <clears throat> इन्होंने स्लेवरी के बारे में बात किया है, ठीक है, हिंदी में दास्ता बोलते हैं, स्लेवरी के बारे में बात किया है, कास्ट के बारे में बात किया है, ठीक है, कास्ट के बारे में बात किया, उसके साथ साथ बात किया इन्होंने मैरिज के बारे में बात किया है, ठीक है, मैरिज के बारे में बात किया है। आप और लिख सकते हो लैंड ग्रांट के बारे में भी इन्होंने बात किया है, लैंड ग्रांट के बारे में बात किया है, महाजनी व्यवस्था जो कि ऊपर में भी इन्होंने बात किया था, यहाँ पर भी महाजनी व्यवस्था के बारे में बात किया है। ये तमाम सारी चीजों के बारे में यहाँ पर बात की गई है। तो यदि आपसे पूछा जाए कि प्राचीन भारत के सामाजिक एवं आर्थिक इतिहास पे जिन्होंने किताब लिखी उस किताब का नाम क्या है, तो वह दरअसल यही किताब है मुख्य तौर पे इनके political and sorry social and economical history of ancient India की बात की जाए तो इनका दरअसल यही आ, किताब जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इनके कुछ और किताबें हैं जिनका नाम लिख लें, ठीक है। मेरे ख्याल से और जो किताबों का नाम मैं लिखवाऊंगा उसमें से एक दो किताब आप पढ़े होंगे, ठीक है, नहीं पढ़े तो पढ़िएगा, पढ़ना चाहिए आपको, ठीक है, नहीं तो फिर आप लोग क्यों पढ़ रहे हो। पांचवें नंबर पे लिखो, और पांचवा जो इनका किताब लिखना इंडियाज एंशिएंट पास्ट। यह किताब तो इतनी फेमस है ना, मैंने तो इस किताब को अभी तक 26-27 बार पढ़ा होगा, ठीक है। इंडियाज एंशिएंट पास्ट, हैंडराइटिंग मेरी थोड़ी खराब है यार, आप लोग ठीक है, आप लोग अपना ठीक रखना, पर मेरे ख्याल से तो दिखना चाहिए। छठे नंबर पे लिखिए, पैड पे तो अभी एक्सपीरियंस नहीं हो उस तरीके से ना। और लिखो perspective in social and economical history of early India, ठीक है, यह तो मैंने अभी आपको बताया अभी। इंडियन फ्यूडलिज्म आपने लिखा है, शूद्राज इन एंशिएंट इंडिया लिखा है, ठीक है। और एक किताब, दो किताब लिखो, advent advent of the Aryans, ठीक है, एडवेंट ऑफ द आर्यंस, Advent of the Aryans in India, Aryan जो चल करके आए थे, ठीक है, आर्यन जो सिविलाइजेशन शुरू हुआ, वैदिक सभ्यता, उसके बारे में बात है। अर्बन डीके इन इंडिया मैंने लिखा दिया है। अर्ली मिडिएवल इंडियन सोसाइटी लिखिए, अर्ली मिडिएवल इंडियन। देखो यह दरअसल मैं इतना मेहनत इसलिए कर रहा हूँ आप सभी के लिए क्योंकि कई सारे छात्र हैं जो पीएचडी भी कर रहे हैं या फिर किसी टॉपिक पे आप करना चाह रहे हो, तो कई लोग बोलते हैं ना सर इस टॉपिक पे तो किताब ही नहीं मिलता है, कौन सा किताब पढ़ें। पढ़ लो यहाँ से एक किताब यदि आप एंशिएंट इंडिया पे रिसर्च करना चाहते हो तो, ठीक है। मटेरियल कल्चर बताया, लिखो rethinking, rethinking, rethinking India's past, यह किताब है, ठीक है। यह बाद में छपी है, 2009 वगैरह में छपी है, ठीक है। आ, वह दरअसल उनकी जो, उनका जो देहांत होता है वो आगे 2011 में होता है, हाल फिलहाल में वो दुनिया छोड़ कर गए हैं। तो उसके बाद लिखना प्राचीन भारत के नगरों का पतन, communal history and Rama's Ayodhya, ठीक है, लिखो। यह किताब तो जरूर ही पढ़ना जो हल्ला करते हो ना, communal history and Rama's, Ram का अयोध्या। अब देखो यहाँ पे धार्मिक भावना को लेकर के मत आया करो, ठीक है। history का छात्र हो तो जब भी आप मेरे क्लास में आओ तो आप किस धर्म के हो, किस जाति से हो, किस क्षेत्र को, अपने तख्ता पे रख करके आना अपने घर में, ठीक है। उसके बाद फिर आप किसी भी किताब को उठा करके पढ़ना, तभी आप जस्टिस कर पाओगे, नहीं तो फिर मत पढ़ो। दिमाग में कचरा लेकर के आप कुछ भी कर लोगे तो नहीं सीख पाओगे, इस बात को ध्यान रखना। इसलिए जो कुछ भी आपके दिमाग में बकवास की चीजें हैं या कोई भी चीज हो, अच्छी भी चीज हो, उसको खत्म करो, वहां पे रख कर क्या उसके बाद किताबों के साथ संवाद जब करो ना, पढ़ाई करो, तब वहां पे कोई भी चोला पहन करके बात मत करो, मास्क लगा करके बात मत करो, विदाउट मास्क बात करो, ठीक है। ये सारी चीजें होनी चाहिए। और यदि किताब की बात करें तो मेरे ख्याल से इतना काफी किताब है। और इंडियाज एंशिएंट पास्ट जो बताया है ना, इसको प्रारंभिक भारत का परिचय नाम से किताब आता है इनका हिंदी में, बहुत छात्र पढ़ते हैं इसको। हम लोग को फर्स्ट ईयर में पढ़ाया गया था, ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर, ठीक है। सो यह प्रारंभिक भारत का जो परिचय है, यह भी एक बहुत ही बेहतरीन किताब है, आप इसका भी अध्ययन कर सकते हो।
तो इन तमाम सारे किताबों का जब आप अध्ययन करेंगे तो उसके बाद फिर आप इस तरीके को आप डील कर लोगे। मेरे ख्याल से आप Marxist historiography के भी बहुत सारे पहलू को आसानी से समझ सकते हैं। आगे यदि बात कर लें इसमें यदि थोड़े बहुत इनके लिखने के शैली को लेकर के बात कर लें तो चूंकि Marxist historiography के फाउंडिंग मेंबर के तौर पे जाने जाते हैं तो इन्होंने इकोनॉमिकल history को केंद्र में रखा है मोस्टली, और इकोनॉमिकल history के साथ साथ इन्होंने सोशल history को केंद्र में रखा है, ठीक है। सोशल history ऐसे कम है, Marxist historiography की बात की जाए तो सोशल history को सेंट्रलाइज्ड नहीं किया गया है, इकोनॉमिकल history को सेंट्रलाइज करने की कोशिश की गई है। कोशिश ही नहीं आप कहो तो ये तो इनका बैकबोन है Marxist historiography का, तो आप इसका अध्ययन करें। और मेरे ख्याल से हम लोग इसमें आ, काफ़ी बात कर लिए हैं, इतना यदि आप कवर कर लेते हो तो आप बाकी स्टूडेंट से इसमें आ, बेहतर कर सकते हैं। मुझे पूरा भरोसा है कि चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। और यदि बात कर लें इनके स्टूडेंट का, इनके एक स्टूडेंट रही हैं जो काफ़ी नाम कमाई है, ठीक है, और वह एक बहुत बड़ी हिस्टोरियन है अभी, उनका नाम भी आप जान लो, उनका नाम है सुवीरा जायसवाल, ठीक है। इनका भी एक किताब आता है भारत में वर्ण व्यवस्था करके एक किताब है सुवीरा जायसवाल मैम की, बहुत ही बेहतरीन किताब, आप पढ़िएगा उसको, मैंने पढ़ा है, कभी मौका मिले तो उसका रिव्यू करके आप सभी को बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो इस ये तमाम सारी बातें थी Ramsharan Sharma के बारे में। और यदि इनके देहांत की बात की जाए तो ये लास्ट में 20 अगस्त को, ठीक है, 20 अगस्त 2011 को दुनिया छोड़कर चले गए, अलविदा कह गए। सो यह एक बहुत ही बेहतरीन स्कॉलर रहे हैं जिनके इनके बारे में जितना कुछ बोला जाए मेरे ख्याल से कम होगा। अपने आप में एक योद्धा थे, ठीक है, इतिहास के सबसे बड़े अध्येता के तौर पे जाना जाता है। तो चलो साथियों, मेरे ख्याल से तमाम सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। फिर मिलेंगे हम लोग अगले लेक्चर में। लेक्चर पसंद आया तो लोगों को शेयर कीजिएगा। Thank you very much.